Hello, learn free export import video series में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा how inland container depot ICD work. Inland container depot जो है कैसे वर्क करता है मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा। लास्ट वीडियो में मैंने बताया कि कोटेशन बायर को कैसे देना है। जैसे आप कोटेशन बायर को दोगे उसके बाद वो कंफर्म करेगा, ऑर्डर कंफर्म करेगा तो आपको कार्गो भेजना पड़ेगा। तो आपको बताऊं कि आप ICD Inland Container Depot से भी कार्गो भेज सकते हो, आप पोर्ट से तो भेज ही सकते हो, बट ICD की बहुत सारे बेनिफिट्स है जो यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं। कई सारे लोगों ने यहाँ पे कॉमेंट्स किया मेरे YouTube में कि सर ICD के बारे में डिटेल में वीडियो बनाइए। आप भी कोई टॉपिक में के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे कॉमेंट कीजिए, मैं उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा। What is mean by ICD in logistic? ICD क्या होता है? Inland Container Depot, जहां पे पोर्ट, मतलब इसको हम dry ports भी बोल सकते हैं। देखो मेनली पोर्ट हम किसको बोलते हैं? जहां पे समंदर होता है वहां, वहां पे उसको हम क्या बोलेंगे? पोर्ट बोलेंगे। पर यहाँ पे कोई समंदर तो है नहीं, तो इसको हम dry ports बोलेंगे या ICD बोले, बोलेंगे, Inland Container Depot. ये कंटेनर का डेपो जहां पे कस्टम क्लियरेंस का सारा फैसिलिटी अवेलेबल रहता है और ट्रांसपोर्टेशन का सारा फैसिलिटी अवेलेबल रहता है। तो और एक्सपोर्टर को, एक एक्सपोर्टर को जो भी फैसिलिटी Export करने के लिए चाहिए, लाइक कोई भी फैसिलिटी चाहिए, वो ICD में अवेलेबल रहती है। सीएफएस एरिया होता है, कस्टम फ्रेट स्टेशन एरिया होता है, जहां पे सारी चीजें अवेलेबल रहती है। Benefits of ICD and CFS. तो ICD के बेनिफिट क्या है? सीएफएस को बोलते हैं कस्टम फ्रेट स्टेशन, वो पोर्ट में भी होता है और ICD में भी सीएफएस, सीएफएस एरिया होता है, जहां पे कस्टम क्लियरेंस होता है, जहां पे पैकिंग होता है, जहां पे कार्गो का कंसोलिडेशन होता है, पूरा जो है सीएचए वर्क करते हैं वहां पे, तो वो सब उसको बोलते हैं सीएफएस एरिया बोलते हैं। तो ICD के बहुत सारे बेनिफिट है। Custom clearance facility available near the, like near the centres of production and consumption. तो बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे सिटी के नियर बाय हमको कस्टम क्लियरेंस फैसिलिटी मिल रही है। Export के अंदर हमारी सिटी के अगल अगल बगल में हमको फैसिलिटी मिल जाएगी। जैसे कि मोस्ट ऑफ बड़ी बड़ी सिटी में, हर सिटी में ICDs होते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। आप गूगल कर सकते हो आपकी सिटी में नियर बाय, आप जैसे कि आप यूपी से हो या बिहार से हो या फिर आप दिल्ली से हो, राजस्थान से हो या कोई साउथ से कोई स्टेट से हो, तो आप near by ICD near by me या ICD in Hyderabad, ICD in Jaipur, ICD in Udaipur या ICD इन दिल्ली, आप गूगल कर सकते हो, आपको ICD का लिस्ट या ICD आपको मिल जाएगी और प्रैक्टिकली आप ICD का Visit भी कर सकते हो। तो ICD के बहुत सारे फायदे हैं। No custom clearance required at gateway port. Yes, एक बार ICD में कस्टम क्लियरेंस हो गया, उसके बाद मेन पोर्ट पे, जैसे कि अहमदाबाद, मैं मैं खुद Export करता हूँ, मैं खुद Export करता हूँ तो मैं ICD अहमदाबाद से Export करता हूँ। मेरा जो कार्गो है ICD अहमदाबाद से मुंद्रा पोर्ट जाता है और मुंद्रा पोर्ट से Export होता है। तो मोस्टली मैं लाइक ICD प्रीफर करता हूँ क्योंकि मेरे को बहुत सारा फायदा है, कॉस्ट एडवांटेज भी इसमें होता है। तो यहाँ पे एक बार ICD में देखो तो आपको है ना ICD में लाइक पोर्ट रजिस्ट्रेशन करवाना, ICD रजिस्ट्रेशन आपको करवाना, एडी कोड जो बोलते हो वो ICD में करवा दो, मेन पोर्ट पे उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, तो आप ICD में करवा सकते हो। तो ICD का जो है ये फायदा है। तो मेन पोर्ट पे वहां पे कस्टम क्लियरेंस नहीं चाहिएगा। Reduce overall level of the empty container movement. Yes, कि देखिए ICD नियर बाय होने से क्या होगा, एम्प्टी कंटेनर का मूवमेंट ज्यादा नहीं होगा। समझो मेरे को फैक्ट्री स्टफिंग करना है और कंटेनर चाहिए तो मेरे को मुद्रा पोर्ट से अहमदाबाद में कंटेनर लाना पड़ेगा। ये तो क्या है, यहाँ पे देखिए हमारे आईसीडी यहाँ पे है तो यहाँ से कंटेनर आएगा, सीधा भर के फिर चला जाएगा, तो कंटेनर का ओवरऑल मूवमेंट जो है कम हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर कंटेनर का मूवमेंट कम होगा तो क्या होगा, प्राइस कॉम्पिटिटिवनेस हमको मिलेगी, कॉम्पिटिटिव ट्रांसपोर्ट कॉस्ट रहेगा। जितना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम होगा इतना ही हमारा इंडिया का Export बढ़ेगा। तो हमारी जो गवर्नमेंट है, हमारी जो गवर्नमेंट है पूरा रेल ट्रांसपोर्ट बढ़ा रही है। देखिए रोड ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, थोड़ा महंगा पड़ता है, तो हमारी गवर्नमेंट मतलब जो भी आईसीडी है सबको कनेक्ट कर रही है, जो भी अलग-अलग इंडिया के जो एरियाज है जहां पे बिजनेस हब है उसको भी कनेक्ट कर रही है रेल से। तो रेल से क्या होगा, हमारा जो है लाइक कॉस्ट एडवांटेज होगा, लॉजिस्टिक कॉस्ट में हमको एडवांटेज होगा, तो हमारे कंट्री को फायदा है, हमारा Export जो है इंक्रीज होगा। Reduce in inventory cost, ICD हमारे नियर बाय है तो क्या होगा, इन्वेंटरी कॉस्ट भी हमको इतना नहीं लगेगा, स्टॉक भी हमको मतलब नियर बाय है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो उसका क्या होगा, कॉस्ट इफेक्टिव ज्यादा पड़ेगा हमको, आईसीडी जो है कॉस्ट इफेक्टिव हमको ज्यादा पड़ेगा। अगर कॉस्ट इफेक्टिव होगा उतना ही क्या होगा, हमारा जो है Export कॉम्पिटिटिव बनेगा, तो इंक्रीज इन Export, हमारा इंडिया का Export बढ़ेगा। तो आप लोग भी Export करना चाहते हो तो यहाँ पे मैं बता दूं आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। देखो हमारी जो गवर्नमेंट है Export को कॉम्पिटिटिव बनाना चाहती है, तो ट्रांसपोर्टेशन वगैरह कॉस्ट कम करना चाहती है, इसलिए तो आईसीडी वगैरह की फैसिलिटी दे रही है। नई नई आईसीडी छोटे छोटे सिटी में भी गवर्नमेंट नई नई आईसीडी खोल रही है, तो बहुत ही अच्छी बात है। और Export में हमारी गवर्नमेंट बढ़िया सपोर्ट भी दे रही है, लाइक बहुत सारे बेनिफिट्स भी दे रही है, बहुत ही अच्छी बात है। तो आप भी export import business कर सकते हो। देखो यहाँ पे प्रैक्टिकल बता दूं, इनिशियल लेवल पे यहाँ पे अच्छा मेहनत करना पड़ता है, इसके बाद ये बिजनेस सेट हो जाता है। आप फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हो तो Export import बढ़िया ऑप्शन है, बट यहाँ पे आपको पहले बता दूं मेहनत करना पड़ेगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। Stuffing and stepping of container, yes ICD के अंदर कार्गो को स्टफ करने का फैसिलिटी होता है और फोर्कलिफ्ट वगैरह अवेलेबल रहता है, तो हमारे कार्गो को हम जो है कंटेनर में स्टफ कर सकते हैं आईसीडी के अंदर, और सेग्रीगेट वगैरह करना है तो भी हम कर सकते हैं, उसको स्टेपिंग वगैरह करना है तो भी हम कर सकते हैं। Custom clearance, yes main benefit है, आईसीडी के अंदर ही कस्टम क्लियरेंस हो जाएगा। अगर आप Export करते हो, Export के कंसाइनमेंट में कोई क्वेरी आई है, आपको अगर जाना, देखो मैं बता दूं, हमें आईसीडी में या पोर्ट में एक्सपोर्टर को जाना नहीं होता है, फिर भी कभी कोई क्वेरी आई तो आपको कस्टम वाले बुलाते हैं कि इसका क्लेरिफिकेशन दीजिए, तो जाना है तो भी नियर बाय है, आप जा सकते हो, बहुत ही अच्छी बात है। और कस्टम की सारी फैसिलिटी जो है यहाँ पे आईसीडी में अवेलेबल रहती है। Consolidation and desegregation of the LCL cargo. What is LCL? Less than container load. इसका वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, मेरी आप लाइक चैनल में जाइए, वहां पे सीरीज में इसका LCL cargo and what is FCL cargo का पूरा डिटेल में मैंने वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हो। तो एलसीएल कार्गो भरना है, जैसे कि सीएचए को कार्गो को कंसोलिडेट करना है तो वो आईसीडी में कर सकता है। आईसीडी में सीएफएस एरिया में जो है सीएचए कार्गो को कंसोलिडेट कर सकता है। तो अच्छी बात है, अच्छी फैसिलिटी है, गवर्नमेंट की अच्छी फैसिलिटी आईसीडी बहुत ही फायदेकारक है।
Receipt and dispatch delivery of cargo. फिर ICD में जैसे ही कस्टम क्लियरेंस हो जाएगा, मोस्टली बाय ट्रेन और बाय ट्रक, उसको हम क्या कर सकते हैं, कार्गो को पोर्ट में भेज सकते हैं, कार्गो को पोर्ट में भेज सकते हैं। और temporary storage of the cargo and container, अगर हमको कभी होल्ड करना पड़ा, कोई शिपमेंट डिले है या ऐसे कुछ भी होल्ड करना पड़ा, तो भी हम ICD में कार्गो को होल्ड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी बात है ये। Transit operation by the rail road to and from serving port. Yes, कि कोई import होता है तो भी ICD में कस्टम क्लियरेंस भी होता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो पोर्ट, पोर्ट पे गुड्स उतरेगा, बाय ट्रेन ICD में आएगा, ICD में कस्टम क्लियरेंस होगा। और Export होगा तो ICD में कस्टम क्लियरेंस होगा, उसके बाद पोर्ट पे जाएगा और पोर्ट से Export हो जाएगा। तो ये बहुत ही बढ़िया फैसिलिटी आईसी, ICD के द्वारा। और मेनली ICD से जो है ट्रेन में कार्गो जाता है, बहुत ही ब-, अच्छी बात है। को-, कॉस्ट जो है हमारा सेविंग होता है। एक्सपोर्टर को देखो, मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कॉस्ट कैसे सेविंग होता है। देखिए, समझो मैं कोई बंदा अहमदाबाद से मंथली टेन कंट्री Export कर रहा है, समझो टेन कंट्री Export कर रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, ट्रक वाला जो है लाइक, अ, समझो मे बी थर्टी थाउजेंड लेगा, तो ट्रेन वाले जो है ट्वेंटी थाउजेंड में कंट्री ले जाएंगे अहमदाबाद से मुंद्रा पोर्ट तक। देखिए, तो अगर टेन कंटेनर है जो एक्सपोर्टर है उसका टेन कंटेनर है, हर बार वो ट्रक से भेजेगा तो थर्टी थाउजेंड देना पड़ेगा। सपोज ट्रेन से भेजेगा ट्वेंटी थाउजेंड देना पड़ेगा। ट्रेन हमेशा सस्ता रहता है, तो पर मंथ उसे कितना फायदा है, एक लाख रुपए का फायदा। टेन कंट्री पर कंट्री उसको टेन थाउजेंड का फायदा, एक लाख रुपए का फायदा है। आप समझो एक लाख रुपए अच्छी अमाउंट होती है। तो ये सारी प्रैक्टिकल चीजें हैं जो आप लर्न कर सकते हो और आप आगे बढ़ सकते हो, सीख सकते हो। तो आप एक Export import करना चाहते हो तो थोड़ा इसमें लर्न कीजिए। आप फ्री में लर्न करना चाहते हो तो मेरी आप सीरीज देखिए, मेरे वीडियोस देखिए, इसमें मैंने पूरा प्रैक्टिकली आपको बताया है। फिर maintenance and, uh, repair of container units. Yes, ICD में जो है शिपिंग लाइन जो जिसके कंटेनर होते हैं वो रिपेयर कर सकते हैं, वहां पे सारी फैसिलिटीज रहती है, तो अच्छी बात है। Asia biggest inland container depot in Delhi, Delhi में सबसे बड़ा जो है ICD आया हुआ, तो अच्छी बात है। तो आप Export करना चाहते हो तो ICD का बढ़िया यूज कर सकते हो। हमारी गवर्नमेंट ने ICD एक्सपोर्टर के लिए तो बनाई है, तो एक्सपोर्टर आप ICD का यूज कीजिए, सारी फैसिलिटी ICD में रहती है। और आप प्रैक्टिकली ICD Visit करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। आपकी कोई भी नियर बाय ICD में चाहिए आप वहां पे जा सकते हो, वहां के ऑफिस में जा सकते हो, वहां के ऑफिसर को मिल सकते हो, वहां सीएसए की ऑफिस रहती है उसको मिल सकते हो, वहां ट्रांसपोर्टर की ऑफिस रहती है उसे भी आप मिल सकते हो। और आपको जो भी Export import के लिए नॉलेज चाहिए वो गेन कर सकते हो, ले सकते हो। और आप प्रैक्टिकली Export import सीखना चाहते हो तो मेरा ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हो। मैं खुद Export करता हूँ, जो मैं Export करता हूँ, जो मैं सीखता हूँ, जो मैं करता हूँ, वही मैं लाइव प्रैक्टिकली पढ़ाता हूँ। तो आप प्रैक्टिकली Export import लर्न कर सकते हो। Let's go global together. Thank you.